बारबंकी जिले में फाइलेरिया रोक पर अंकुष लगाने के उद्देशे से स्वास्त विभाग के द्वारा राष्ट व्यापी सर्वदावा सेवन अभियान चलाया जा रहा है 27 फर्विडी तक चलने वाले इस फाइलेरिया उन्मोनन अभियान को सफल बनाने के लिए बारबंकी जिले में 3064 टीमों का गठन किया गया है जिसमें शहरी और ग्रामिर शेतरों में स्वास्त विभाग की आशा एनम के साथ साथ आंगनबारी कारकरताओं की टीमें घर गड़ जाकर दो साल से अधिक उमर के लोगों को ट्रिपल ड्रग डोस दे रही है जिनमें अल्मेंटाजोल, D.A.C. और साथ ही आईवर्मेक्टिन दवाएं खिला जा रही है मुक्च किससाद काई डॉक्टर अवदेश कुमार यादाओं ने बताया है कि इस बार प्रदेश में 51 जनपदों में फाइल एरिया नियंतरों अभियान चलाय जा रहा है इस सर्व दवा सेवन अभियान में गर्वती महिनाओं और गंभी रोक से पीडित लोगों को ट्रिपल ड्रग की डोज की दवाओं के सेवन से दूर रखा गया है समय फालेरिया का प्रोग्राम चल ला है घर-घर हम लोग 25 घर जाते हैं एक दिन 25 घर में घर-गर हर वेक्ति को दवा के लाते हैं अपने सामने 27 तारिक्स तक ये प्रोग्राम चलेगा और ग्रामेड में बहुत ज्यादा फैलेरिया मरीज फैलने के कारण जो है इसके उपियोग ये दवा जो बहुत उपियोगी हो रहे हैं इन 18 जन्पदों में 5 जन्पद जिस्मिक हमारा बारों की जन्पद है यहां ट्रिपिल ड्रक तिरपे दी जाएगी दो साल से उपर के बच्चों को दवा खिलवाई जाएगी आशाओ द्वारा घरगर जाकर के दवा ऑनिस्पार्ट खिलाई जाएगी इसमें हमारी 180 सीटी में लगाई गाई है इसमें 27 सुपरवाईजर है इसमें जो होता है तीन दवाईयां अलमंडा जाल आईबर मेक्टीन और डेसी दिया जाता है यह एज के हिसाप सुनको दिया जाएगी